नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों, मेरे गार्डन के अंदर जो हाइब्रिड hibiscus के प्लांट हैं उनमें खूब सारी कलियां बन रही हैं, खूब भर भर के फ्लावरिंग जो है वो हो रही है। बस संयोग इतना है कि एक साथ जो है मेरे ये पच्चीसों प्लांट जो यहाँ पर रखे हुए हैं सभी जो हैं यहाँ से मैं आप लोगों को थोड़ा दूर से दिखाता हूँ। ये मैंने दो चार लेयर में बना रखा है, पांच गमले उधर हैं, पांच इधर हैं और यहाँ पर जो है इस वाले लेयर में छः हैं और यहाँ पे जो है करीब आठ से नौ पौधे हैं। अभी आज मेरे गार्डन के अंदर जो कलर खिले हुए हैं उसमें ये गाजरी कलर बहुत ही ज़्यादा देखने में प्यारा लगता है। उसके बाद येलो कलर का ये जो है मल्टीपल पेटल का फ्लावर, इसमें तो आज जो है वो एक साथ दो खिले हैं। कल भी इसके अंदर एक दो फ्लावर्स जो है वो खिले हुए थे, तो आज इसके अंदर ये दो फ्लावर्स खिले हुए हैं। और मेरा जो मिनिएचर है पिंक कलर का, इसके अंदर खूब फ्लावर्स आते हैं। रोज़ एक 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 दो एक दो फ्लावर्स जो है इसके अंदर खिलते रहते हैं। आज तीन खिले थे। अभी शाम का समय है जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो बंद हो चुका है ये तीनों फ्लावर्स। तो ये तीन इसके अंदर आए थे। ये भी मेरा जो है पिंक कलर वाला, और पिंक वाले मेरे पास तीन कलर निकल आए। एक तो मैंने जो है ख़रीद कर लिया था और दो जो है मैंने ऑनलाइन मंगाए थे अलग अलग सेलर से, और दोनों ने जो है चीट किया मुझे। और ये जो है सेम कलर मेरे पास जो था वही भेज दिया। हालांकि जो है उन लोगों ने ऑस्ट्रेलियन वैरायटी जो होती है वो बोल कर लिया था। तो हमेशा जो पौधे लीजिए वो अपनी लोकल नर्सरी से लीजिए तो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि फ्लावर्स खिले रहते हैं तो समझ में आते हैं। ये देखिए ऑरेंज कलर के छोटे छोटे फ्लावर्स इनके अंदर आए हुए हैं। और ये देखिए जो पिंक वाला मैंने बताया अभी आप लोगों को, उसी का जो मैंने नर्सरी से लिया था वो वाला कलर। तो इतने सारे जो हैं मेरे पास hibiscus के प्लांट हैं। और ये देखिए येलो कलर, खूब सारी कलियां इसके अंदर भी बनी हैं। दो तीन दिन में इसमें भी फ्लावर्स खिलेंगे। ये मेरा जो है ऑरेंज है, बहुत बढ़िया शेड है इसका, इस वाले का। और ये वाइट कलर है, प्योर वाइट कलर के फ्लावर। एक वो देखिए साइड में उधर कली बनी है, ये खिलने वाली है। तो ऐसे ही जो है कभी-कभी साथ में खिल जाते हैं, तो कभी-कभी जो है ये इक्का दुक्का करके खिलते रहते हैं। तो अभी ये पीक टाइम नहीं कहा जा सकता इनका, क्योंकि विंटर जो है वो हाइब्रिड hibiscus का पीक टाइम होता है। बाकी देखिए देसी वाले एक साथ जो है कल इसमें आठ से दस फ्लावर खिले थे और आज भी देखिए कुछ फ्लावर्स जो हैं वो खिले हुए हैं। चलिए आज की इस वीडियो में मैं अपने प्लांट्स को जो है कुछ फ्लावरिंग बूस्टर जो देता हूँ वो आप लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या-क्या मैं अपने पौधों को जो है फ्लावरिंग के लिए प्रोवाइड करता हूँ। सबसे पहला तो आप लोगों को ध्यान रखना है, hibiscus के पौधे जो है ये फुल सन लविंग प्लांट है, तो इनको आप अपने गार्डन का वो हिस्सा दीजिए जहाँ पर मिनिमम पाँच से छः घंटे की अच्छी सनलाइट आपके पौधे को मिल सके।
और अभी हाइब्रिड वाले के साथ थोड़ा ऐसा आप रखिए भी, क्योंकि बहुत तेज़ धूप, गर्मियाँ जब रहती हैं, तेज़ धूप लगती है तो इनकी बर्ड्स ड्रॉपिंग ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम इनके अंदर ज़्यादा आती है। तो इनको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर पाँच से छः घंटे की धूप लगे और जो है पौधा आपका जो है, जो दोपहर की तेज़ धूप होती है थोड़ा उससे बचा रहे। सुबह शाम की खूब अच्छे से धूप पाँच से छः घंटे की इनको अच्छे से मिल जाए। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना ज़रूरी है। अगली चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है, वाटरिंग जो है वो कम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ना ही अंडर वाटरिंग पौधा होना चाहिए, ना ही ओवर वाटरिंग करनी है। समय समय पर फर्टिलाइज़र ज़रूर देना है, हर पंद्रह दिन के अंतराल पर लिक्विड फर्टिलाइज़र और जो है सॉलिड फर्टिलाइज़र हर मंथ आपको अपने पौधे को ज़रूर देना है, क्योंकि ये आपका पौधा जो है ये बहुत ही हैवी फीडर होता है ड्यू टू फ्लावरिंग, क्योंकि इनके अंदर फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा होनी रहती है, तो इस वजह से जो है ये थोड़ा हैवी फीडर माना जाता है। अगली चीज़ जो है आपके इस पौधे के लिए वो है सॉइल मिक्स, जो लगभग सब हर बार बताया ही जाता है। सो इसकी जो मिट्टी होनी चाहिए वो एसिडिक होनी चाहिए। इसके लिए आपको समय समय पर जो है विनेगर अगर आपके पास हो तो वो जो है उसका घोल जो है आपको अपनी मिट्टी के अंदर दे देना चाहिए। और अगर आपके पास सीवीड हो तो वो भी आप अपने पौधे को प्रोवाइड कर सकते हैं। फ़िलहाल जो है अभी मैं क्या फीडिंग इसको देने वाला हूँ, चलिए वो दिखा देता हूँ। दोस्तों फीडिंग में सबसे पहले मैं क्या दूंगा अपने पौधों को, ये है एप्सम सॉल्ट, जो hibiscus के पौधे की पत्तियों को पीला होने से बचाएगा, साथ ही साथ बड ड्रॉपिंग से भी बचाएगा। एप्सम सॉल्ट जो है ये मैग्नीशियम सल्फेट है, जो पौधे में मैग्नीशियम और सल्फर की पूर्ति करता है। तो इसको जो है इस तरीके से जो है एक चम्मच जो मैंने निकाला था ये मिट्टी के ऊपर मैंने डाल दिया। और ये अगली चीज़ जो है ये है बनाना पील पाउडर, जो केले के छिलकों को सुखाकर उसके बाद उसको क्रश करके तैयार किया गया है। इसको मैंने ऑनलाइन लिया था, रिलाइवर ग्रीन करके एक साइट है, मतलब व्हाट्सएप पे उनकी एक फर्म चलती है वहाँ से। तो ये जो है काफ़ी मुझे सस्ता मिल गया, साठ रुपये या अस्सी रुपये के जी ऐसे कुछ मिला था। तो एक एक चम्मच चूँकि डालना होता है एक एक पौधे में, और बहुत ज़्यादा जो है अच्छी मात्रा मिल जाती है हमारे पौधों को पोटेशियम की केले के छिलकों से। तो ये जो है मैं अपने पौधों को ज़रूर देता हूँ, और ये कंपलसरी भी है, क्योंकि है क्या कि ये ऑर्गेनिक है आपके पौधे के लिए, और साथ ही साथ जो है इसमें से पोटेशियम और बाकी के माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स आपके पौधे को मिल जाते हैं। अगली चीज़ जो मैं अपने पौधे को दे रहा हूँ ये है सीवीड के दाने, और ये भी मैंने एक चम्मच ही लिया है। और सभी पौधों को मैं इस तरीके से एक एक चम्मच करके ही ये चीज़ अपने पौधों को प्रोवाइड करता हूँ। तो ये तीन चीज़ें हो गई। सीवीड के अंदर भी सारे माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स मिल जाते हैं, साथ ही साथ मिट्टी के स्ट्रक्चर को अच्छा बनाता है, फोटो सिंथेसिस में पौधे को मदद करता है, और जितने भी खाद हमने दिए हैं उसको इमीडिएटली जो है पौधों के हर पार्ट तक पहुँचाने में मदद करता है। अगली चीज़ जो है ये है नीम खली।
नीम खली जो है ये पौधों की रूट्स को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ जो है फंगस और अदर जो है एफिड्स वगैरह से हमारे पौधों को बचाता है। और मिट्टी में अगर ये रहती है तो मिट्टी के एसिडिक नेचर को जो है उसको भी मेंटेन रखती है और डिकम्पोज होने के बाद जो है न्यूट्रिएंट्स का सोर्स भी बनती है। तो बहुत नीम खली एक है, इसके काम अनेक है, इस वजह से मैंने नीम खली भी अपने hibiscus की फीडिंग में शामिल किया है। और ये सारी चीज़ें देकर हमको बहुत मतलब अंदर तक गुड़ाई नहीं करना है, क्योंकि hibiscus की रूट्स जो हैं ये ऊपर ही ऊपर होती हैं। अगर रूट्स जो पतली रूट्स होती हैं अगर वो डैमेज हो जाएंगी तो पौधे को फीडिंग मिलने में जो है वो मुश्किल होगी। इस वजह से जो है हल्का हल्का बस जो है, और अगर आपका आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा पतला टूल्स हो तो आप उसी का इस्तेमाल कीजिए। तो इस तरीके से ऊपर ऊपर ही जो है हल्की गुड़ाई जो है आपको करनी है, बहुत जो है हैवी गुड़ाई नहीं करनी है। अभी ये फीडिंग कंप्लीट नहीं हुई है, लास्ट में जो मैं देता हूँ अपने पौधे को वो भी दिखा देता हूँ। और लास्ट में मैं अपने पौधों को ये ह्यूमिक एसिड जो है, ये इसका चूरन टाइप का है, वो देता हूँ। और इसको मैं इस तरीके से पानी के अंदर घोल कर जो है पौधे को प्रोवाइड करता हूँ। बहुत ही आसानी से ये डिज़ोल्व हो जाता है, जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा। डालते समय ही जो है हल्का सा डिज़ोल्व हुआ और जैसे हल्का सा हिलाया हमने, ये पूरी तरीके से डिज़ोल्व हो गया। और अब पौधे में जो है, जहाँ पे जिस पौधे के अंदर हमने सारे फर्टिलाइज़र दिए थे वो उसको दे देना है। अच्छा, ह्यूमिक एसिड के साथ क्या है, ये मॉइस्चर को मेंटेन रखने में, साथ ही साथ मिट्टी के स्ट्रक्चर को अच्छा बनाने में, बाकी सारी चीज़ों में जो है पौधों को मदद करता है। इमिडिएटली जो है, जो भी हमने फर्टिलाइज़र दिए हैं उनको थोड़ा उत्प्रेरित करके जो है जल्दी काम मतलब कारगर बनाने की का काम जो है आपका ये ह्यूमिक एसिड कर देता है। तो इसको भी आपको अपने पौधे को देना है, ज़्यादा नहीं देना है, मतलब लाइट क्वांटिटी में जो है अपने पौधे को दे देना है। देखिए मैंने आधा दिया और आधा बचा लिया दूसरे पौधे के लिए। तो ये काम जो है हमें अपने हर पौधे के अंदर जो है हर महीने में करना है सॉलिड फर्टिलाइज़र के रूप में। बाकी लिक्विड फर्टिलाइज़र भी मैं जल्द ही आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.